हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग chapter_3 को कवर कर रहे होंगे class_8 के, जिसके question answers को हम डिस्कस कर रहे होंगे। तो पहला क्वेश्चन है, लेखक पड़ोसी के प्रति अपनी उदारता का परिचय किस, किस प्रकार देते थे? तो लेखक अपने घर के पुराने जूतों, प्लास्टिक की थैलों और टूटी शीशियों को पड़ोसी की झाड़ी में फेंक कर तथा ऊपरी मन से उनका हालचाल पूछकर अपनी उदारता का परिचय देते थे। तो मतलब जो लेखक थे वो ऊपरी मन से उनका हालचाल पूछ लेते थे और अपने घर के सारी वेस्टफुल आइटम्स को उनके घर में फेंक देते थे और इसी प्रकार से वो अपनी उदारता का परिचय देते थे। क्वेश्चन नंबर 2, पड़ोसी की केबल का तार काटने को लेकर के लेखक ने क्या तर्क दे दिया? तो पड़ोसी की केबल को तार के काटने के कारण लेखक ने यह तर्क दिया कि बच्चों की पढ़ाई भी खराब होती है और आंखें भी खराब होती है, जिसके वजह से उन्होंने सोचा कि यार काट ही दो ना, क्या ही फायदा है दोनों से। क्वेश्चन नंबर 3, लेखक ने व्यक्ति और देश के पड़ोसियों की तुलना क्यों की है? तो लेखक ने व्यक्ति और पड़ोसियों की मतलब व्यक्तियों की और देश के पड़ोसियों की तुलना इसीलिए की है क्योंकि देश की इकाई भी व्यक्तियों के समूह से ही बनती है। मतलब जो देश है वो व्यक्तियों के समूह से ही बना है, जिसकी वजह से लेखक ने व्यक्ति और देश की पी-, पड़ोसियों के लेकर के तुलना की है। क्वेश्चन नंबर 4, पाठ के आधार पर बताइए कि अक्सर पड़ोसियों में किन बातों को लेकर के बहस होती है। तो इसका उत्तर है, पाठ के आधार पर पड़ोसियों के बीच में कूड़ा कचरा फेंकने के कारण, केबल की तार काटने के कारण तथा दैनिक प्रयोगी वस्तुओं को आदान प्रदान को लेकर के बहस होती है। तो मतलब बहुत सारे कारण थे, लेकिन ये छोटा करके आप लोग इतना लिख सकते हैं। I hope that this video help you guys. For more such videos please subscribe my channel and अगर आपको कोई भी और चैप्टर के वीडियो चाहिए हो तो आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। I will definitely fulfil your wish. Thank you.